Hi everyone, welcome to my YouTube channel. My name is Sunny Amberia. Friends, I hope you are doing very well. So आज का टॉपिक है measurement and evaluation in education. Code number है आपका ए तीन सौ इकसठ and B A annual private main examination 2022 and but ये फ्रेंड्स मैंने 2023 वालों के एनालाइज करने के लिए बनाई है एंड आई होप इससे आपको मदद मिलेगी। एंड बुक लिस्ट सीरीज है आपकी पी। एंड फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and most important hit the bell icon. जो भी नई वीडियो आएगी सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। So without wasting time video करते हैं स्टार्ट, बट उससे पहले मैं कुछ इसमें सेटिंग कर देता हूँ जो आपको वीडियो क्लियर मिले। इसे जूम इन करता हूँ, पहले मैं जूम आउट करता हूँ। ओके, अब ठीक, अब ठीक है। सो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, मापन किन्हीं निश्चित स्वीकृति नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है, यह परिभाषा दी है। ऑप्शन डी स्टीवेंस ने। क्वेश्चन नंबर टू, मूल्यांकन एक व्यापक शब्द है जिसमें शामिल है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थ्री, परीक्षण प्राप्तों को व्याख्या कहलाती है। ऑप्शन बी मूल्यांकन। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से कौन सी मूल्यांकन की मात्रात्मक प्रविधि नहीं है? ऑप्शन डी साक्षात्कार प्रविधि। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न कथनों में से कौन सा कथन समापन और मूल्यांकन के संबंध में सही नहीं है? में सही है। ऑप्शन बी मूल्यांकन मात्रात्मक होता है जबकि मापन गुणात्मक होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक प्रतिनिधि समूह का किसी परीक्षण पर औसत निष्पादन कहलाता है। ऑप्शन डी विश्वसनीयता। क्वेश्चन नंबर सेवन, वह मूल्यांकन जो सीखने की प्रगति को निगरानी करता है। ऑप्शन सी योगात्मक मूल्यांकन। क्वेश्चन नंबर एट, व्यवहार के नमूने को मापने के लिए प्रयुक्त होने वाला उपकरण। ऑप्शन डी आकलन। क्वेश्चन नंबर नाइन, मापन का प्रथम चरण है। ऑप्शन सी क्या मापन है इसका निर्णय करना। क्वेश्चन नंबर टेन, 400 मीटर दौड़ में एक एथलीट का प्रथम स्थान पर आना उदाहरण है। ऑप्शन बी क्रमिक पैमाने का। क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन, ऊंचाई, वजन, लंबाई आदि मापने के, अ, मापने के किस स्तर के उदाहरण है? ऑप्शन बी अंतराल पैमाना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नामित पैमाना मापन का निम्नतम स्तर कहा जाता है जबकि डैश मापन का उच्चतम स्तर होता है। ऑप्शन सी अनुपात पैमाना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से कौन सी विशेषता मापन के अंतराल पैमानों में नहीं पाई जाती है? ऑप्शन डी वर्गीकरण। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वैधता किसी कसौटी के साथ परीक्षण का सहसंबंध है या परिभाषा दी है? ऑप्शन ए फ्रीमैन, फ्रीमैन ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मापन की चर त्रुटियां संबंधित होती हैं। ऑप्शन ए परीक्षण के मा-, मानक से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निदानात्मक परीक्षण का मुख्य कार्य है। ऑप्शन ए छात्रों के बोध स्तर को ज्ञात करना।
क्वेश्चन सेवनटीन, आंखों का रंग एक उदाहरण है। ऑप्शन ए नामित डेटा का, नॉमिनल डेटा। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से कौन सा मापन का पैमाना सभी गणितीय सक्रियाओं जोड़ने, घटाने, गुणा और भाग करने की अनुमति प्रदान करता है? ऑप्शन बी अंतराल पैमाना। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, समय, लागत, प्रशासन और व्याख्या में आसानी दिखाने वाली परीक्षण की गुणात्मकता कहलाती है। ऑप्शन ए प्रयोजकता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन उपांगम का सोपान नहीं है? ऑप्शन सी अधिगम अनुभव। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कौन सा पैमाना डेटे को अलग अलग श्रेणियों में वर्गीकृत करता है? ऑप्शन डी अनुपात पैमाना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू, योगात्मक मूल्यांकन शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार के अवसर प्रदान करता है। सत्य, option A. Question number twenty three, निम्न में से कौन सी एक उत्तम परीक्षण की तकनीकी कसौटी नहीं है? ऑप्शन ए कीमत। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, प्रमाणीकरण प्रक्रिया में शामिल है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, राष्ट्रीयता भारतीय, अमेरिकी, ब्रिटिश आदि एक उदाहरण है। ऑप्शन सी नामित पैमाने का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, मानसिक माप, मापन में किसका मापन नहीं होता? ऑप्शन ए बुद्धि। Question number twenty seven, Spearman Brown सूत्र का प्रयोग किसकी गणना में किया जाता है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, गुणात्मक विशेषता कहलाती है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण छात्रों के बारे में सूचना एकत्रित करने का सबसे अधिक वस्तुनिष्ठ उपकरण है? ऑप्शन सी प्रक्षेपिक तकनीक, प्रोजेक्टिव टेक्निक, प्रक्षेपी तकनीक। क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्न में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रकार प्रश्न है? ऑप्शन सी सत्य अथवा असत्य प्रकार प्रश्न। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षाओं में किस प्रकार एक प्रश्न पूछे जाते हैं? ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ओपन एंडेड प्रश्न और कॉलेज एंडेड प्रश्न। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, मूल्यांकन में शामिल है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, विश्वसनीयता के स्वरूप में व्याख्या करने के लिए निम्न सूत्रों के द्वारा दिया गया है। प्राप्त प्राप्त प्राप्तांक एक्स is equal सत्य प्राप्तांक टी प्लस त्रुटि प्राप्तांक E. Option C Guilford, Guilford. Question number thirty four, निम्नलिखित विश्वसनीयता की गणना करने वाली विधियों में से कौन सी स्थिरता गुणांक देगी? ऑप्शन ए अर्धविच्छेद विधि। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, एक परीक्षण को अलग करने अवसरों पर प्रशासित कर सा, समान अंक देना परीक्षण की कौन सी गुणवत्ता कहलाती है? ऑप्शन सी आत्मनिष्ठता।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रकार का पद नहीं है? ऑप्शन सी लघु उत्तरीय प्रश्न। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यदि कोई परीक्षण उन उद्देश्यों को माप, मापता है जिनके लिए इसे बनाया गया है तो यह परीक्षण की किस विशेषता को इंगित करता है? ऑप्शन डी प्रयोज्यता। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, यदि परीक्षण का अंकन परीक्षक की व्यक्तिनिष्ठता के प्रभावित नहीं होता तो परीक्षण की इस गुणवत्ता को कहा जाता है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, यदि किसी परीक्षण की लंबाई बढ़ा दी जाती है तो ऑप्शन सी ए और बी दोनों, विश्वसनीयता बढ़ जाएगी और ऑप्शन बी वैधता बढ़ जाएगी। ऑप्शन सी एस का ए और बी दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्न में से कौन सा चर छलांग में या पूर्ण संख्या में वृद्धि करता है? ऑप्शन सी ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्न में से कौन सी आंकड़ों के संग्रह की तकनीकी है? ऑप्शन सी प्रश्नावली। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, निम्न में से कौन विचलन की सर्वाधिक विश्वसनीयता माप है? ऑप्शन ए प्रमाणिक विचलन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, अर्धविच्छेद विश्वसनीयता की गणना करने का सूत्र है। Option C two two R upon one plus R bracket में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, कोटि अंत, अंतर सहसंबंध विधि में कोटियों के अंतर का योग होता है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन वैधता से संबंधित है? ऑप्शन सी व्यक्तिगत त्रुटियां, personal error. Question number forty six, एक बारंबारता बहुभुज वर्ग अंतराल की बारंबारता तथा डैश आलेखित करके बनाया जाता है। ऑप्शन सी वर्ग की उच्च सीमा, upper limit of the class. Question number forty seven, परीक्षण निर्माण परीक्षण निर्माण के किस सोपान में विशिष्टीकरण तालिका ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है? ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं, none of the above. Question number forty eight, निम्न में से एक पद का कठिनाई स्तर और विभेदीकरण शक्ति की गणना की जाती है। ऑप्शन ए विश्वसनीयता। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, स्टेनले तथा रो के अनुसार एक परीक्षण निर्माण के कुल कितने सोपान होते हैं? Option A four. Question number fifty, K R minus twenty सूत्र का प्रयोग किसी गणना में किया जाता है? किसकी गणना में किया जाता है? ऑप्शन सी ए और बी दोनों, विश्वसनीयता और वैधता। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, सांख्यिकी के जनक माने जाते हैं। Option A Bowley. Question number fifty two, statist statistic शब्द लेटिन शब्द में आया, आया है, statist. Option A.
काफ़ी डिफ़िकल्टीज होती हैं कभी कभी हिंदी के वर्डों को प्रोनाउंस करने में। सो, अगर कुछ गलती हो गई हो तो फ्रेंड्स उसके लिए सॉरी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, सांख्यिकी गणना का विज्ञान है, यह परिभाषा दी है। ऑप्शन सी बोडिंगटन, बोडिंगटन ने। Option option C. Question number fifty four, tally को आमतौर पर डैश के गुच्छों में चिन्हित किया जाता है। Option B four. Question number fifty five, tally चिन्हों का उपयोग ज्ञात करने में किया जाता है। ऑप्शन सी वर्गांतर को, classic interval. Question number fifty six, सन 2011 की जनगणना उदाहरण है। ऑप्शन सी ए और बी दोनों, प्राथमिक प्रदत्त का और द्वितीय प्रदत्त का। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, आयत चित्र में वर्गांतर को प्रदर्शित किया जाता है। ऑप्शन सी ए और बी दोनों पर, एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, एक उपवर्जित श्रृंखला में ऑप्शन बी एक वर्ग अंतराल की उच्च सीमा को वर्ग अंतराल में शामिल नहीं किया जाता। क्वेश्चन नंबर आपका है फिफ्टी नाइन, निम्न में से कौन सा सांख्यिकी आंकड़ों का आलेखीय निरूपण नहीं है? ऑप्शन डी दंड आरेख। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, वर्ग अंतराल का मध्य बिंदु बराबर होता है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, माध्य विचलन है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, प्रमाणिक विचलन का वर्ग कहलाता है। ऑप्शन बी विचरण गुणांक। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, प्रमाणिक विचलन की अवधारणा किसके द्वारा प्रस्तुत की, की गई है? Option D Guilford. Question number sixty four, माध्य विचलन प्राप्त किया जा सकता है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव आ गया आपका, x plus two comma x plus three comma x plus four तथा एक्स माइनस फोर का मध्यमान होगा। Option A bracket on four x plus five bracket off is equal four, आपका ऑप्शन ए है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, निम्नलिखित श्रृंखला में क्यू आई क्यू वन का मान क्या होगा? सिक्स सेवन एट टेन और twelve thirteen fifteen seventeen eighteen nineteen और ट्वेंटी वन का। Option A six. Question number sixty seven, निम्नलिखित प्राप्तांकों का मध्यमांक क्या होगा? थ्री फाइव सेवन नाइन और ट्वेल्व का प्राप्तांक मध्यमांक होगा three, option B. Question number sixty eight, एक प्राप्तांकों की श्रृंखला का प्रमाणिक विचलन दस है और इस श्रृंखला के सभी प्राप्तांकों को चार से गुणा कर, कर नई श्रृंखला बनाई जाती है। इस नई श्रृंखला का प्रमाणिक विचलन होगा। Option C forty.
Question number sixty nine, dash की गणना करते समय प्लस और माइनस चिन्हों का अनदेखा किया जाता है। ऑप्शन सी चतुर्थार्थ विचलन। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, निम्न में से कौन सी विचलन की माप सिरों पर स्थित अंकों में सर्वाधिक प्रभावित होगी? ऑप्शन बी माध्य विचलन। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, संचयी बारंबारता की आवश्यकता किसकी गणना में होती है? बहुलक, option B. Question number seventy two, यदि Q one is equal thirty eight point seventeen comma Q two is equal forty nine point nine two तथा Q three is equal sixty five point eight six तब चतुर्थांश विचलन का मान होगा। Option C thirteen point sixty four. Question number seventy three, केंद्रीय प्रवृत्ति की किस माप से मानक विचलन सदैव परिकल्पित किया जाता है? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, प्राप्तांकों ten comma twelve comma fourteen comma sixteen comma eight का मध्यमान विचलन होगा। Option A two point forty. Question number seventy five, निम्न प्राप्तांकों के लिए बहुलक मान क्या होगा? ऑप्शन सी ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, प्राप्तांक zero point three comma five comma six comma seven comma nine comma twelve comma zero point six का मध्यमान होगा। Option B four point nine. Question number seventy seven, product moments सहसंबंध का प्रत्यय दिया प्रत्यय दिया था। ऑप्शन बी पियर्सन ने, कार्ल पियर्सन ने। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, किसी श्रृंखला में बहुलक तथा मध्यांक क्रमश तेरह और ग्यारह है, उसका मध्यमान होगा ट्वेल्व। ऑप्शन ए ठीक है, राइट। इसके बीच का तेरह और ग्यारह के बीच का मध्यमान होगा twelve. Question number seventy nine, माध्यमान से विचलनों का बीज गणितीय योग होगा। ऑप्शन बी एक। क्वेश्चन नंबर एट्टी, निम्नलिखित आंकड़ों के लिए संयुक्त मध्यमान क्या होगा? ऑप्शन है आपका B fifty four. Question number eighty one, निम्नलिखित वितरण पर विचार कीजिए। वर्ग अंतराल और आवर्ती, यहाँ पूरा डेटा दिया गया हुआ है, बस आपको ये सॉल्व करना है। वर्ग अंतराल 40 है और 44 के बीच की संचयी आवर्ती होगी 35, करेक्ट, राइट है। क्वेश्चन नंबर 82, मध्यांक की गणना की श्रृंखला के लिए प्राप्तांकों मदों की व्यवस्थित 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 किया जाता है। ऑप्शन सी ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 83, एक वह विभाजन मान जो श्रृंखला दो बार बराबर भागों में बांटता है कहलाता है मध्यमांक। Option B. Question number 84, यदि seven comma five comma thirteen comma x तथा नाइन का मध्यमान दस है तो एक्स का मान है। Option D sixteen. Question number eighty five, एक बारंबारता वितरण के हो सकते हैं। ऑप्शन बी दो बहुलक बहुलांक।
क्वेश्चन नंबर 86 यदि किसी श्रेणी का मध्यमान 32 तथा मध्यमांक 40 है तो बहुलक मान क्या होगा? Option C 56 question number 87 N प्रेक्षणों का मध्यमान x है, यदि प्रत्येक प्रेक्षण को k से गुणा की जाए तो नया मध्यमान होगा। Option B x is equal k. Question number 88 विचलनशीलता की माप कभी नहीं हो सकती। ऑप्शन बी नकारात्मक। क्वेश्चन नंबर 89 उच्चतम मान याद कीजिए यदि प्रास 38 है और न्यूनतम मान सतासी है। ऑप्शन ए 120। क्वेश्चन नंबर 90 एक श्रृंखला का अंकगणितीय मध्यमान 20 है, यदि इस श्रृंखला के सभी प्राप्तांकों में 5 जोड़ दिया जाए तो नया अंकगणितीय मध्यमान होगा। Option D 15। Question number 91 सूत्र सिग्मा एक्स अपॉन एन का प्रयोग गणना करने में किया जाता है। ऑप्शन डी मध्यमान की। क्वेश्चन नंबर 92 एक रेडीमेड कपड़े की, एक जो एक रेडीमेड कपड़ा होता है कि दुकान के लिए सबसे उपयुक्त केंद्रीय प्रवृत्ति की माप होगी। ऑप्शन ए मध्यमान। क्वेश्चन नंबर 93 स्पीयरमैन सहसंबंध गुणांक का न्यूनतम मान हो सकता है। Option C plus one point two five. Question number 94 निम्न में से किसकी गणना ग्राफीय विधि से नहीं की जा सकती? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 95 कार्ल पियर्सन सहसंबंध गुणांक का अधिकतम मान हो सकता है। ऑप्शन बी माइनस में ए। क्वेश्चन नंबर 96 एक बारंबारता वितरण हो सकता है। ऑप्शन डी बी और सी दोनों, बी और सी सत्य और असत्य। क्वेश्चन नंबर 97 सहसंबंध को नकारात्मक कहा जाता है। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 98 कोल्ड कोल्ड ड्रिंक्स की बिक्री और दिन में तापमान के बीच सहसंबंध होगा। ऑप्शन सी शून्य सहसंबंध। क्वेश्चन नंबर 99 अनुसूची प्रश्नों की एक सूची होती है जो भरी जाती है। ऑप्शन सी ए और बी दोनों द्वारा, अन्वेषण द्वारा और सूचना सूचना देने वाले द्वारा। क्वेश्चन नंबर 100 पंक्ति और कॉलम में डेटा को व्यवस्थित करना कहलाता है सारणीकरण। ऑप्शन सी। फ्रेंड्स हम 100 क्वेश्चन सोल्व कर चुके हैं। अगर आपको मेरी वीडियो और कंटेंट पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and most important hit the bell icon and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए keep watching and keep learning.